नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे नंद वंश के अंतिम शासक Dhanananda के बारे में। प्राचीन भारत के नंद वंश का अंतिम राजा था Dhanananda. नंद वंश के चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में उत्तर पूर्व भारत के बड़े हिस्से पर इस राजवंश ने राज किया। आपको बता दें कि नंद साम्राज्य उस समय का सबसे बड़ा साम्राज्य था। इतिहास में नंद वंश के दो सम्राटों के बारे में जानकारी मिलती है, पहला Mahapadmananda और दूसरा Dhanananda. कहा जाता है कि Dhanananda Mahapadmananda का पुत्र था, पर कई जगह इसे Mahapadmananda का छोटा भाई भी कहा जाता है। ज्यादातर प्राचीन ग्रंथों से एक बात स्पष्ट होती है कि महानंद के राजा नाई जाति के थे। Mahapadmananda ने लगभग 345 ईसा पूर्व में नंद वंश की स्थापना की थी और उसने लगभग 329 ईसा पूर्व तक राज किया। इसके बाद Dhanananda मगध की गद्दी पर विराजमान हुआ। Dhanananda के बारे में कहा जाता है कि Dhanananda एक अत्याचारी, धन का लोभी और विलासी शासक था, जो अपने राज्य की प्रजा के बीच अप्रिय था। Dhanananda को धन इकट्ठा करने की आदत थी, जिसके कारण लोग उसे Dhanananda भी कहने लगे थे। धन इकट्ठा करने के लिए Dhanananda ने अपनी प्रजा पर तरह-तरह के टैक्स लगाए थे। यहाँ तक कि शमशान घाट में व्यक्ति का अंतिम संस्कार करने के लिए आवश्यक लकड़ियों पर भी टैक्स लगा दिया था। प्लूटार्क ने लिखा था कि युवा चंद्रगुप्त एक बार Sikandar के सामने पेश हुआ था और उसने Dhanananda के घटियापन और प्रजा के बीच उसके अप्रियता के बारे में बताया था। कथा सरिता सार के अनुसार Dhanananda के पास 99 करोड़ सोने की मुद्राएं थी, जिसे गंगा नदी की तली में एक चट्टान के नीचे खुदवाकर छिपा दिया था। Dhanananda के पास इतनी संपत्ति के बारे में यह भी मानना है कि Dhanananda के पास काफ़ी दौलत थी, क्योंकि इसका वर्णन तमिल के एक प्राचीन कविता में भी मिलता है। कविता में वर्णन है कि पहले वह स्वर्ण मुद्राएं Pataliputra यानी कि पटना में संचित हुई और फिर गंगा की बाढ़ में छिप गई। Dhanananda के बारे में कहा जाता है कि उसके धन के प्रति प्रेम के कारण उसका नाम Dhanananda पड़ गया था। यूनानी लेखकों के Dhanananda के बारे में लिखा है कि Sikandar के हमले के समय मगध का राजा अग्रसम था। अग्रसम नाम को इतिहासकार Dhanananda से जोड़कर देखते हैं, क्योंकि अग्रसम शब्द अग्रसेन शब्द का अर्थ है, जिसका मतलब होता है अग्रसेन का पुत्र, और अग्रसेन Mahapadmananda का दूसरा नाम है। इसीलिए कई इतिहासकार Mahapadmananda को Dhanananda का पिता, तो कई इतिहासकार Dhanananda को Mahapadmananda का छोटा भाई बताते हैं। Dhanananda को विरासत में एक विशाल राज्य मिला था। ऐसे में Dhanananda के पास एक बड़ी सेना होना स्वाभाविक सी बात है। यवन इतिहासकार लिखते हैं कि Dhanananda के पास 2 लाख पैदल सैनिक, 20,000 घुड़सवार, 2,000 रथ और 3,000 हाथी थे।
कहा जाता है कि नंदों की इतनी विशाल सेना के बारे में सुनकर Sikandar के सैनिकों की नींद उड़ गई थी, इसीलिए वह Porus से हुए भयानक युद्ध के बाद आगे बढ़ने से इनकार कर दिया था। प्राचीन ग्रंथों की माने तो Chanakya और नंदों के बीच खासी दुश्मनी थी। मुद्रा राक्षस नाटक से यह भी पता चलता है कि Dhanananda ने Chanakya को अपमानित कर राजकीय पद से हटा दिया था। इसके बाद से Chanakya ने नंद साम्राज्य के विनाश के लिए शपथ ले लिया। इसके बाद Chanakya ने किसी ऐसे व्यक्ति की खोज में थे जो Dhanananda को हरा सके और वह सत्ता पर काबिज हो सके। Sikandar के जाने के बाद चंद्रगुप्त ने Chanakya की सहायता से लगभग 324 ईसा पूर्व में नंद साम्राज्य के मध्य भाग पर आक्रमण किया, पर उन्हें करारी हार मिली। उन्होंने नंदों की सेना को कम में आंका और उन्हें शीघ्र ही इसकी गलती का एहसास भी हो गया। इसके बाद चंद्रगुप्त ने नंद साम्राज्य के आसपास के इलाकों को जीतना शुरू किया। Chanakya और चंद्रगुप्त ने मिलकर पंजाब के इलाकों से एक विशाल सेना तैयार किया। इस सेना के बारे में कई इतिहासकार बताते हैं कि इसमें यूनानी सैनिक और लुटेरे व्यक्ति भी शामिल थे। बताया तो यह भी जाता है कि Dhanananda को हराने के लिए कश्मीर के राजा प्रवर्तक ने भी चंद्रगुप्त से संधि की थी। कई इतिहासकार बताते हैं कि प्रवर्तक ही Porus थे। अब चंद्रगुप्त को यह लगने लगा था कि वह Dhanananda के विरुद्ध लड़ाई लड़ सकता है, तो उन्होंने Dhanananda को हराने के लिए छापामार युद्ध पद्धति का उपयोग किया और Pataliputra को घेर कर Dhanananda को मार डाला। लेकिन कई इतिहासकार यह भी कहते हैं कि चंद्रगुप्त ने Dhanananda को कई अलग-अलग युद्धों में हराया होगा, लेकिन एक बौद्ध ग्रंथ की माने तो Dhanananda और चंद्रगुप्त के बीच केवल एक युद्ध हुआ था और यह युद्ध इतना विनाशकारी था कि आने वाले कई सालों तक इससे हुई हानि को पूरा नहीं किया जा सका। बिहार से जुड़ी और भी ऐसे ही वीडियो के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।